नमस्कार साथियो मैं पुश्पेंदर यादब आपका केपीच एकेडिमी में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ जिसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि मैं इस जो छोटे सेशन के जो वीडियोज हैं इन मैं समसामिकी के विशों की चर्चा करता हूँ तो उसी तरीके से हम लोग आज फिर्शेक नए विश्यक के साथ आए हैं और आज मैं चर्चा करूँगा भारत की संसत से हाल ही में पारित संस्क्रत विश्विध्याले विध्यक की दरसल ये जो कैंदरीय संस्क्रत विश्विध्याले विध्यक 2019 है ये हाली के दुनों में काफी चर्चा में रहा चर्चा में इसलिए रहा क्योंकि इसको 2 मार्च 2020 को राज्य सबा से अनमती मिल गई है और अब हम बात करते हैं कि क्या था ये बिल और इसके महत्वपूर बिंदू क्या है दरसल केंदरिय मानव विकास संसाधन मंतरी रमेश पोखरियाल ने 2 मार्च 2020 को राज्य सबा में केंदरिय संस्कृत विश्विध्याले विधेयक पेस कर दिया और इस विधेयक को सबसे पहली बार 11 दिसंबर 2019 को लोग सबा में पेस किया गया था और अगले ही दिन इसको वहां से पारित भी कर लिया गया, इस विधेयक का जो ओदेश है, वो भारत के तीन डीमड विश्विध्यालें को केंदरिये संस्कृत विश्विध्याले में बदलना है, तो आपके लिए जाना बड़ा जरूरी है कि ये तीन केंदरिये संस्कृत वि नई दिल्ली जो दूसरे नमर पे रखा गया है दोस्तों वो है लाल बहादुर सास्त्रिय राष्टिय संस्कृत विद्यापीट नई दिल्ली और तीसरा है राष्टिय संस्कृत विद्यापीट तिरुपती तो ये जो तीन डीम्ड विश्विध्याले हैं इनको भारत सरकार इस बिल के जरीए अब कैंदरिय संस्कृत विश्विध्याले में बदल दिया है तो दोस्तों यहाँ पर यह जानते हैं कि यह जो कैंदरिय विश्विध्याले होंगे इन विश्विध्यालें के पास कौन-कौन से कार्य होंगे और इनके पास क्या-क्या सक्तियां होंगी कार्यों की बात करें तो इसका सबसे जरूरी काम ये होगा कि संस्कृत भासा के ज्यान का प्रशार करें और इसको अधिक से अधिक उन्नत बनाया जाए तो वहीं इसका कार ये भी होगा कि सामाजिक विज्ञान और जो विज्ञान का एकिकरत पाठिकरम है उसके लिए एक विशेस प्रावधान किया जाए और संस्क्रत भासा और उसके जैसे विशियों को संरक्षड दे करके लोगों को इसके प्रती प्रसिच्चित भी किया तो वहीं इन कैंदरिया विश्वध्याले्यों के पास कुछ सकतियां होगे सकतियों के रूप में पाठिकरम क्या होगा और इसका प्रसिच्चड कारिकरम कैसा होगा उसको ये विद्ध्याले तै करेंगे साथी साथ ये डिगरी डिप्लॉमा और प्र्माडपत्र भी परदान करना हो या एक कॉलेज या संस्थान को स्वाइट स्थिति प्रदान करना हो ये सारे कामी लोग कर सकते हैं。 साती सा संस्कृत और संबद्ध विश्यों में सिच्छा के लिए निर्देश भी निर्गत कर सकते हैं। अगर हम लोग बात करें इन विश्विध्यालियों के प्राधिकार की तो प्राधिकार के तौर पर इसमें कई स्टेजिस में चीजों को रखा गया है। जिसे न्यायाले के रूप में इस विश्विध्याले की नीतियों की जो समिक्षा है वो की जा सकती है और इसके विकास के लिए उपाई सुझाए जा सकते हैं। तो साती सात इसमें कारिकारी परशद का प्राधान है जिसमें 15 सदश्य होंगे और जो कुलपती होगा वो ही इस 15 सदश्य इलकास मंत्राले के संयुक्त सचिव के अलावा संस्करत या उसे संबंदित विश्यों के दो पतिश्चित ज्यानी लोग भी सामिल किये जाएंगे। अगर हम बात करें यहां पर इन परशद के सेक्षडिक पदों पर नियुक्ति की तो ये परशद ही तै करेगी कि कि किसको रखना है और ये परशद ये भी तै करेगी कि विश्य विध्याले के राजस और संपत्ति का प्रबंधन कैसे करना है। इसमें एक अकादमिक और गतिविधी परशद भी बनाई जाएगी जो कि इसकी अकेडमिक नीतियों की निगरानी करेगी तो वहीं पर एक बोर्ड विश्य विध्याले होते हैं इन का जो विजिटर होता है वो हमेशा राष्टपती होता है तो यहां पर भी राष्टपती को ही विजिटर के रूप में निगत किया गया है और राष्टपती इन विश्य विध्याले के कामकाज की समिच्छा और निरिक्षड करने के लिए क ये एक complete बात थी आपके जानने के लिए और आपके जो एक्जाम आने वाले हैं उसमें बहुत ही मेत्वपूर्ड साबित जरूर होगा जुड़े रहिएगा कि पेचे अकेडमिक साथ पस्मेंदर आदब के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद